नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Online study with Prabhat में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम इंडिया के अलग-अलग स्टेट्स के द्वारा चलाए जा रहे स्कीम्स और इनिशिएटिव्स की बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के लिए प्लाज्मा थेरेपी का यूज़ करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं केरला, सिक्किम, मणिपुर, छत्तीसगढ़। तो करेक्ट आंसर है केरला। एग्जाम में आप लोग ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन ये पूछता है कि भारत का पहला स्टेट कौन सा है जिसने कोविड नाइन्टीन ट्रीटमेंट के लिए प्लाज्मा थेरेपी का यूज़ किया, तो करेक्ट आंसर केरला होगा। लेकिन अगर ये पूछ दिया कि पहला गवर्नमेंट हॉस्पिटल कौन सा है, तो उसका आंसर होगा लखनऊ का K G M U hospital. Plasma therapy को जानने से पहले ये जान लेते हैं कि प्लाज्मा होता क्या है। हमारे शरीर में जो ब्लड होता है उसमें लगभग 55% प्लाज्मा होता है और 45% सेल्स होते हैं, यानी कार्पसेल्स। इस 55% प्लाज्मा में 92% वाटर होता है और लगभग एक 8% प्रोटीन होता है। इन्हीं प्रोटीन को हम एंटीबॉडी भी कहते हैं। जो 45% सेल्स होते हैं उसमें आरबीसी होते हैं, डब्ल्यूबीसी होते हैं और प्लेटलेट होते हैं। प्लाज्मा थेरेपी में बेसिकली ये होता है कि अगर कोई भी व्यक्ति कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्टेड है और उसका इम्यून सिस्टम अच्छा है तो उसकी बॉडी ने धीरे-धीरे कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज जनरेट करना स्टार्ट कर दिया और कुछ दिन बाद वो पर्सन रिकवर हो गया। अब मान लो कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका इम्यून सिस्टम बहुत ही ख़राब है, उसकी बॉडी कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए एंटीबॉडी जनरेट ही नहीं कर पा रही है, तो इस केस में उस व्यक्ति के ब्लड में हम जो रिकवर्ड व्यक्ति का प्लाज्मा है वो इंजेक्ट करेंगे, जिससे कि बीमार व्यक्ति को कोविड नाइन्टीन से लड़ने में सहायता मिले और वो भी धीरे-धीरे रिकवर कर जाए। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन का फुल टेस्टिंग कराने वाला पहला राज्य कौन सा है? Correct answer is Uttar Pradesh. Pool testing में हम कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट कर सकते हैं, जिससे कि टेस्टिंग कैपेसिटी इंक्रीज हो सकती है। पुल टेस्टिंग में बेसिकली ये होता है कि 10 लोगों का सैंपल एक साथ मिक्स कर लिया जाता है और फिर इनका टेस्ट किया जाता है। अगर इस मिक्सचर का टेस्ट रिजल्ट निगेटिव आता है तब तो ठीक है, अगर रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो फिर हम एक एक व्यक्ति का टेस्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन है, Tiranga rapid screening of COVID nineteen symptoms started in, यानी तिरंगा रैपिड स्क्रीनिंग किस राज्य में स्टार्ट हुआ है? आपके ऑप्शन है केरला, उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटका। करेक्ट आंसर है केरला। तिरंगा रैपिड स्क्रीनिंग में तिरंगा का फुल फॉर्म है total India remote analysis Nirogya Abhiyan. Covid nineteen का बेसिक सिम्टम है बॉडी का टेम्परेचर का बढ़ जाना। तो केरल सरकार ने रैपिड स्क्रीनिंग के लिए एक अभियान चलाया है तिरंगा रैपिड स्क्रीनिंग, जिसके अंतर्गत फोर व्हीलर्स हैं उनके बोनट पे एक इंफ्रारेड थर्मामीटर माउंटेड है। ऐसे व्हीकल्स हर गांव और शहरों के हर गलियों में चलाए जा रहे हैं जिसमें लोगों के बॉडी के टेम्परेचर को मेजर किया जा रहा है। इस व्हीकल के बोनट पे थर्मामीटर इसलिए लगाया गया है कि जो हेल्थ वर्कर हैं वो अंदर रह सकें और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रह सके, जिससे कि इन्फेक्शन फैलने का खतरा कम रहे। अगला क्वेश्चन है, मोबाइल हैंड वॉश फैसिलिटी किस राज्य में स्टार्ट किया गया? आपके ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटक, गुजरात। तो करेक्ट आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने स्लम एरियाज जहाँ पे पानी या हैंड सैनिटाइजर या साबुन एक्सेट्रा की दिक्कत है, जहाँ पे लोग हैंड वॉश नहीं कर पाते फ्रिक्वेंटली, तो इसके लिए आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने जगह जगह हैंड वॉश की फैसिलिटी अवेलेबल कराई है। अगला क्वेश्चन है, first state to geo tagging community kitchens, यानी देश का वो पहला राज्य कौन सा है जिसने कम्युनिटी किचन्स का जियो टैगिंग किया है? आपके ऑप्शंस हैं गोवा, केरला, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने गरीब लोगों के भोजन के लिए कम्युनिटी किचन्स की शुरुआत की है। इन किचन्स में लगभग 12 लाख फूड पैकेट एक दिन में तैयार किए जाते हैं और गरीबों में वितरित किया जाता है। फूड पैकेट ज़रूरतमंदों को आसानी से मिल सके, इसके लिए गवर्नमेंट ने कम्युनिटी किचन्स को गूगल मैप के थ्रू जियो टैगिंग कर दी है। इस कम्युनिटी किचन्स का पता लगाने के लिए कि हमारे आसपास कौन सा कम्युनिटी किचन है, इस, इसके लिए आपको गूगल मैप में जाना होगा और टाइप करना होगा कम्युनिटी किचन और डिस्ट्रिक्ट का नाम अपने डालना होगा। अगला क्वेश्चन है, सीएम Covid-19 योद्धा कल्याण योजना किस राज्य ने स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, केरला, उत्तर प्रदेश, गुजरात। करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। इस योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए 50 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस कराया है। अगला क्वेश्चन है, एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन किस राज्य में स्टार्ट किया गया? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश। इस कैंपेन में हिमाचल प्रदेश में जो हेल्थ वर्कर हैं वह घर घर जाके लोगों को Covid-19 के बारे में जानकारियाँ देंगे। अगला क्वेश्चन है, जीवन शक्ति योजना किस राज्य ने स्टार्ट किया? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। तो करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। इस योजना के अंतर्गत अर्बन एरिया में जो महिलाएं हैं वो मास्क बना के अर्निंग कर सकती हैं और मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट इसके लिए पर मास्क ग्यारह रुपये देगी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने जीवन अमृत योजना स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है राजस्थान, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। आपका करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। इस योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट अपने नागरिकों को इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए स्पेशल तैयार किया हुआ चूर्ण और आयुष मंत्रालय द्वारा तैयार किया गया काढ़ा, जो कि 50 ग्राम का होगा एक एक पैकेट, वो प्रदान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धन्वंतरी स्कीम किस राज्य द्वारा स्टार्ट किया गया? आपके ऑप्शन है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम। करेक्ट आंसर है असम।
इस योजना की शुरुआत असम गवर्नमेंट ने लॉकडाउन के टाइम में किया था। लॉकडाउन के टाइम अगर किसी को मेडिसिन की ज़रूरत हो तो उसके लिए असम गवर्नमेंट ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया 104, जिस पे कोई भी कॉल करके मेडिसिन की होम डिलीवरी करा सकता था। इस योजना में उन दवाओं की होम डिलीवरी हो रही थी जो मेडिसिन लोकली अवेलेबल नहीं है। अगर कोई व्यक्ति दो सौ रुपये से नीचे की दवा अगर मंगाता है तो उस, उसका कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा था, लेकिन अगर कोई व्यक्ति दो सौ रुपये से ज़्यादा की दवा मंगाता है तो उस पर चार्ज लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, neighbourhood classes started by which state? आपके ऑप्शन है मणिपुर, त्रिपुरा, केरल, उत्तर प्रदेश। करेक्ट आंसर है त्रिपुरा। इस योजना के अंतर्गत त्रिपुरा गवर्नमेंट ने लॉकडाउन के टाइम जो स्टूडेंट हैं उनका ज़्यादा नुकसान ना हो, इसके लिए लोकल टीचर्स को ये कहा है कि आप अपने घर के आसपास पांच बच्चों को एक साथ बिठा के पढ़ा सकते हैं, जिससे कि उनकी पढ़ाई नुकसान ना हो। अगला क्वेश्चन है, पढ़ाई तुहार द्वार पोर्टल किस राज्य ने लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, असम। तो करेक्ट आंसर है छत्तीसगढ़। इस योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने एक पोर्टल लॉन्च किया है, जिसके अंतर्गत क्लास वन से क्लास टेन तक के जो बच्चे हैं अपने घर से ही लॉकडाउन के टाइम में online study free of cost कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, mid day meal ration provide करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है बिहार, गोवा, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल। तो करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। Covid-19 की वजह से सारे स्कूल बंद हैं, तो स्कूलों में जो मिड डे मील बनता था उसकी जगह पे अब स्टूडेंट्स को उनके घर पे राशन पहुंचाया जा रहा है। तो मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट राशन पहुंचाने के लिए आंगनवाड़ी वर्कर्स, लोकल टीचर्स को और पंचायत के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी मदद ले रही है। अगला क्वेश्चन है, e Sanjeevani online OPD start करने वाला पहला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, गोवा, पंजाब, वेस्ट बंगाल। तो करेक्ट आंसर है पंजाब। Covid-19 की वजह से जो हॉस्पिटल्स में नॉर्मल ओपीडी चलते थे वो सारे बंद कर दिए गए थे, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक ऑनलाइन ओपीडी स्टार्ट किया जिसका नाम उन्होंने ई संजीवनी रखा। इस ऑनलाइन ओपीडी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोई भी व्यक्ति स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए या कॉमन हेल्थ के लिए अपने घर बैठे-बैठे एडवाइस ले सकता है। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने मुख्यमंत्री युवा योगायोग योजना स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, वेस्ट बंगाल। तो करेक्ट आंसर है त्रिपुरा। इस योजना के अंतर्गत जो भी स्टूडेंट अपने ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं उनको त्रिपुरा की गवर्नमेंट स्मार्टफोन प्रदान करेगी, जिसका उपयोग स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई या आगे की नौकरी सर्च करने के लिए या इंटरनेट यूज करने के लिए कर सकेंगे।
अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य में टीम इलेवन का फॉर्मेशन हुआ है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने अलग अलग राज्यों में कोरोना वायरस के केसेस को डील करने के लिए एक स्पेशल टीम गठित की है, जिसका नाम टीम इलेवन है। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने सभी जर्नलिस्ट को पचास लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस कवर देना स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है असम, उत्तर प्रदेश, पंजाब, त्रिपुरा। तो करेक्ट आंसर है असम। अगला क्वेश्चन है, रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है Rajasthan, Gujarat, West Bengal, Goa. Correct answer है राजस्थान। रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट के थ्रू हम ये पता लगा सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति रिसेंटली किसी वायरस से इन्फेक्टेड था कि नहीं था। रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट में सैंपल लेना बहुत ही ईजी है, हम ब्लड के थ्रू ले सकते हैं और इसका रिजल्ट हमें पंद्रह से बीस मिनट में ही पता लग जाएगा और ये बहुत सस्ता भी है compare to R T P C R test. R T P C R test में हमें सैंपल कलेक्शन के लिए नोज़ से या थ्रोट से स्वैब निकालना पड़ता है और इस टेस्ट का रिजल्ट हमें छः से बारह घंटे में मिलता है और ये टेस्ट बहुत ही कॉस्टली है। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने मोदी किचन सेवा स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है Tamil Nadu, Gujarat, Uttar Pradesh, West Bengal. Correct answer है तमिलनाडु। तमिलनाडु के कोयम्बटूर में मोदी किचन सेवा स्टार्ट हुआ है, जिसमें 500 लोगों का खाना एक दिन में बनता है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एडापड्डी के पलानीस्वामी हैं और गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित जी हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने रेडियो स्कूल सेवा स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश। करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। Covid-19 की वजह से सारे देश में स्कूल्स और कॉलेज बंद हैं, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स का बहुत नुकसान हो रहा है। तो इसके लिए मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने रेडियो स्कूल सेवा और दूरदर्शन क्लासरूम स्टार्ट किए हैं। रेडियो स्कूल के अंतर्गत मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ऑल इंडिया रेडियो की मदद से मध्य प्रदेश के जितने भी ए I R channel हैं उन पे सुबह ग्यारह बजे से रात को बारह बजे तक एजुकेशनल कंटेंट ब्रॉडकास्ट करेगा और दूरदर्शन क्लासरूम की मदद से स्टूडेंट्स को स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने ऑपरेशन शील्ड स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है Uttar Pradesh, New Delhi, Nagaland, West Bengal. Correct answer है न्यू दिल्ली। नई दिल्ली में जो पॉजिटिव कोरोना वायरस के केसेस हैं उनको कम करने के लिए और कम्युनिटी ट्रांसमिशन ना हो इसको रोकने के लिए चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने ऑपरेशन शील्ड स्टार्ट किया है। ऑपरेशन शील्ड में शील्ड का फुल फॉर्म है sealing, home quarantine, isolation and training, essential supply, local sanitization and door to door checkups. अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने फूड बैंक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है?
करेक्ट आंसर है मणिपुर। मणिपुर की गवर्नमेंट ने गरीब लोगों की मदद करने के लिए फूड आइटम्स जैसे कि दाल, चावल, आटा, आलू, प्याज एक्सेट्रा डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए फूड बैंक की स्थापना की है। अगला क्वेश्चन है, जानवरों को क्वारंटाइन करने की फैसिलिटी भारत में सबसे पहले कहाँ स्टार्ट किया गया है? आपके ऑप्शन है Bandhavgarh national park, Dudhwa national park, Hemis national park या जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। आपका करेक्ट आंसर है Jim Corbett national park. Jim Corbett national park India का सबसे ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है। इसका एस्टेब्लिशमेंट 1936 में हुआ था, तब इसका नाम हेले नेशनल पार्क था। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड की राजधानी समर में गैरसैंण में होता है और विंटर में देहरादून में होता है। उत्तराखंड के गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं और चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। अगला क्वेश्चन है, फाइव टी प्लान कौन से राज्य ने स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, न्यू दिल्ली, बिहार, पंजाब। तो करेक्ट आंसर है न्यू दिल्ली। नई दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से लड़ने के लिए एक फाइव टी प्लान का ऐलान किया है, जिसमें फाइव टी का मतलब है testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के लिए आयुर्वेद का यूज़ करने वाला पहला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है गोवा, मणिपुर, बिहार, पंजाब। तो करेक्ट आंसर है गोवा। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो भी व्यक्ति क्वारंटाइन है उनके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करने के लिए गोवा के गवर्नमेंट ने एलोपैथी के बजाय आयुर्वेदिक औषधियों को यूज़ करना स्टार्ट किया है। गोवा की राजधानी है पणजी। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत और गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। अगला क्वेश्चन है, निगाह स्कीम कौन से राज्य ने स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है बिहार, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल। तो करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश। निगाह स्कीम के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश में जो भी लोग देश के दूसरे पार्ट से आ रहे हैं तो उनकी फैमिली को एजुकेट करने के लिए और अवेयरनेस फैलाने के लिए आशा, आंगनबाड़ी और हेल्थ वर्कर की मदद ले रहा है। अगला क्वेश्चन है, सभी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में वेंटिलेटर की सुविधा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका। करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। अब बात कर लेते हैं कुछ अलग इनिशिएटिव्स के बारे में जो कि state government के अलावा अन्य देशों या किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस ने चलाए हैं। अगला क्वेश्चन है, मैटरहॉर्न माउंटेन किन दो देशों के बीच में बॉर्डर का काम करता है? तो आपका करेक्ट आंसर है Switzerland and Italy. Covid nineteen से लड़ने के लिए भारतीय लोगों के द्वारा किए जा रहे प्रयासों की सराहना करने के लिए स्विट्जरलैंड में स्थित मैटरहॉर्न माउंटेन पे अपने भारतीय तिरंगे को प्रोजेक्ट किया गया। अगला क्वेश्चन है, stay home India with books initiative किसने स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है C B S E, C S I R, N B T या एन सी ई आर टी ने। तो करेक्ट आंसर है एन बी टी ने। एन बी टी यानी नेशनल बुक ट्रस्ट, जिसकी स्थापना 1957 में हुआ था और ये एम एच आर डी के अंतर्गत आता है।
इस इनिशिएटिव के अंतर्गत नेशनल बुक ट्रस्ट ने जो बेस्ट सेलिंग बुक्स हैं उनको फ्री में डाउनलोड करने की सुविधा प्रदान की है, जिससे कि लोगों का टाइम पास आसानी से हो सके। अगला क्वेश्चन है, टीम मास्क फोर्स किसके द्वारा बनाया गया? आपके ऑप्शन है आईसीसी, बीसीसीआई, इसरो या नासा। तो करेक्ट आंसर है बीसीसीआई। बीसीसीआई यानी board of control for cricket in India, जिसने एक वीडियो जारी किया है जिसका टाइटल है टीम मास्क फोर्स। इस वीडियो में जो दिग्गज खिलाड़ी हैं जैसे कि सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली एक्सेट्रा, इनकी मदद से पब्लिक प्लेस में मास्क पहनने की आदत को प्रमोट किया है। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इस बीसीसीआई के प्रेसिडेंट सौरभ गांगुली हैं, सेक्रेटरी जय शाह हैं। बीसीसीआई के मेंस कोच हैं रवि शास्त्री और वोमेंस कोच हैं वी वी रमन। अगला क्वेश्चन है, फिर मुस्कुराएगा इंडिया सॉन्ग किसने गाया है? यानी आपको सिंगर का नाम बताना है। आपके ऑप्शन है विशाल मिश्रा, अरिजीत सिंह, सोनू निगम या अंकित तिवारी। तो करेक्ट आंसर है विशाल मिश्रा ने। Covid-19 पैंडमिक के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये सॉन्ग रिलीज़ किया गया था। अगला क्वेश्चन है, यूनाइटेड वी फाइट सॉन्ग किसके द्वारा रिलीज़ किया गया? आपके ऑप्शन है C S I R, I C C R, B C C I या आई सी सी। तो करेक्ट आंसर है आई सी सी आर। आई सी सी आर मतलब Indian council for cultural relations. इसकी स्थापना 9 अप्रैल 1950 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में। आई सी सी आर के प्रेसिडेंट हैं विनय सहस्त्रबुद्धे और डायरेक्टर जनरल हैं दिनेश पटनायक। अगला क्वेश्चन है, हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग किसके द्वारा रिलीज किया गया? आपके ऑप्शन है S B I, H D F C bank, P N B bank, Union Bank of India. तो करेक्ट आंसर है H D F C bank. अगला क्वेश्चन है, ब्रेक द चैन यानी वायरस की कड़ी तोड़ो कैंपेन किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? आपके ऑप्शन है Hindustan Unilever, UNICEF, both A and B या नन ऑफ द एबव। तो आपका करेक्ट आंसर है बोथ ए एंड बी। अगला क्वेश्चन है, आरोग्य संजीवनी इंश्योरेंस पॉलिसी किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आपका करेक्ट आंसर है S B I general insurance company limited. कुछ और इंश्योरेंस योजनाएं चलाई गई हैं, उनको हम एक ही जगह देख लेते हैं। जैसे कि एयरटेल पेमेंट बैंक और भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने मिलकर भारतीय एक्सा लाइफ पी ओ एस सरल जीवन बीमा योजना लॉन्च किया। ऐसे ही फ़ोन पे और बजाज एलियंस जनरल इंश्योरेंस ने मिलकर corona care insurance policy start किया। एक और इंश्योरेंस स्कीम भारत पे और आईसीआईसीआई लैम्बॉर्ड जनरल इंश्योरेंस के द्वारा स्टार्ट किया गया। ये इंश्योरेंस स्कीम बेसिकली उन शॉपकीपर्स के लिए है जो कि नेशनल लॉकडाउन के time essentials goods and medicines की सेलिंग कर रहे थे। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, कौन से देश ने कोरोना वायरस के मैनेजमेंट के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया है? आपके ऑप्शन है इंडिया, यूएसए, चाइना या बांग्लादेश।
तो आपका आंसर है बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन है, covid-19 की वजह से पूरी देश में इमरजेंसी लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है जापान, इटली, यूएसए, चाइना। तो करेक्ट आंसर है जापान। अगला क्वेश्चन है, किसी भी इंडिविजुअल द्वारा covid-19 पैंडेमिक से लड़ने के लिए दिया गया लार्जेस्ट डोनेशन जो कि वन बिलियन डॉलर है, ये किसके द्वारा दिया गया है? तो आपका करेक्ट आंसर है जैक डॉर्सी, जो कि ट्विटर के सीईओ हैं। बात करें ट्विटर की तो इसकी स्थापना मार्च 2006 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएसए में है। ट्विटर के फाउंडर चार लोग हैं, जिसमें जैक डॉर्सी हैं, वो अभी सीईओ भी हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के ट्रीटमेंट के लिए बियर बाइल का यूज़ करने का रिकमेंडेशन कौन से देश ने दिया? तो सबको पता है, ऐसा काम चाइना ही कर सकता है। एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, covid-19 से लड़ने के लिए एनसीसी ने एक्सरसाइज एनसीसी योगदान स्टार्ट किया है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे रहने देते हैं, ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है। आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।